हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैजिक किचन विद फैमिली में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू मेथी विद मटर। चलो चलते हैं। मैंने कढ़ाई को गैस पे रखा हुआ, मैं आयरन की कढ़ाई में बनाऊँगी।
में बनाऊँगी।
गैस ऑन कर दी है, फ्लेम को अभी फुल रखेंगे और मैं इसमें डालूँगी सरसों का ऑयल। आप चाहें तो इसको वेजिटेबल ऑयल में भी बना सकते हैं। ऑयल को गर्म होने देते हैं
है और सरसों का ऑयल गर्म होगा, मैं
और अब मैं आपको दिखाती हूँ सामग्री। आलू, मेथी, मटर, ग्रीन चिली,
स्वादानुसार जितनी आप चाहें
जीरा, हल्दी, नमक,
हल्दी, नमक।
ये सारी चीज़ें हैं। और ऑयल हमारा गर्म हो रहा है, मैं इसको बीच बीच में चेक कर रही हूँ और फ्लेम मैंने हाई रखी है।
अच्छे से
आपको मेरा चैनल अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा, अपने फैमिली मेम्बर्स रिलेटिव में भी शेयर करिएगा। और आपके पास अगर कुछ अच्छा है तो मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताएँ।
मैं डालूँगी इसमें
इसमें डालूँगी जीरा,
हरी मिर्च,
ग्रीन चिली,
करूँगी इसको।
थोड़ा चलाएंगे इसको
मैंने फ्लेम को लो टू मीडियम कर दिया।
और इसमें डालेंगे आलू।
अब मैं इसमें डालूँगी पोटैटो।
आलू को हमें काफ़ी देर तक सेकना होगा,
लिए थे पहले ही
करीब फाइव से सेवन मिनट्स तक अच्छे से आलूओं को हम सेक लेंगे।
हुए
और आपके पास अगर कोई अच्छी रेसिपी है तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें
और मेथी का सीज़न जाने वाला है तो आप लोग ज़रूर
और आप अपने फैमिली मेम्बर्स रिलेटिव में भी शेयर करें।
ट्राई करें।
मैं आलू को बीच बीच में चलाते हुए सेक रही हूँ अच्छे से।
मीडियम गैस पर
और आप लोग ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है, आप लोग ज़रूर ट्राई करें और फिर अपने कमेंट्स में ज़रूर बताएं अपने फीडबैक।
थर्टी परसेंट बार बार चला
मैंने फ्लेम को लो टू मीडियम रखा हुआ है और मैं अभी भी चला रही हूँ।
देख सकते हैं।
और अब मैं इसमें ऐड करूँगी मटर। मटर को भी सेकेंगे अच्छे से। इसको बीच बीच में चलाते हुए मैं इसमें ऐड करूँगी हल्दी। आप चाहें तो हल्दी को स्किप कर सकते हैं, मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। हल्दी को भी अच्छी देर तक पका लेंगे अच्छे से, अच्छा कलर आ जाएगा आलू में। और इसमें ऐड करूँगी नमक। और ये सब्ज़ी बड़ों को, बच्चों को, सभी को बेहद पसंद आती है। इसको आप रोटी, पराठा, नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। अभी मेथी का सीज़न भी चल रहा है और कुछ दिनों बाद मेथी जाने वाली है, तो आप लोग ज़रूर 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 ट्राई करें। और अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ मेथी, क्योंकि हमारे आलू थर्टी परसेंट कुक हो गए हैं और इन्होंने अच्छा सा क्रंच आ गया है। और आप अपने अनुसार मेथी को ऐड कर सकते हैं। मेथी को मैं थोड़ा थोड़ा डाल के सब्जी में चलाऊंगी और मेथी अपने आप से श्रिंक होने लग जाएगी।
मेथी अच्छी श्रिंक हो जाएगी, मैं फिर से ऐड करूँगी इसमें। आप देख सकते हैं, फिर से ऐड करूँगी। आप जितनी मेथी चाहें आप उतनी डाल सकते हैं, जितनी जैसी आपको पसंद हो, कम या ज़्यादा। आप देख सकते हैं मेथी एकदम श्रिंक हो गई है। आप चाहें तो इसमें पानी डाल सकते हैं, वरना आप ऐसे भी कुक कर सकते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पर। मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, हमारे मटर अच्छे से गल जाएँ, क्योंकि अभी मटर जो है ना बहुत अच्छी पकी हुई आ रही है। मैंने फ्लेम को लो रखा हुआ है, जैसे एक बॉयल आया मैंने फ्लेम को लो कर दिया है और मैं इसको बीच बीच में चेक करती रहूँगी। अभी मैं इसको फाइव से सेवन सेवन सेकंड तक इसको मैं मिनट्स तक सॉरी पकाऊँगी और आप बीच बीच में इसको ज़रूर चेक करें। और मैं आज इसको सर्व करूँगी पराठा के साथ। आप देख सकते हैं मैंने स्क्वायर पराठा बनाया है, मैं इसके साथ सर्व करूँगी और आप रोटी पराठा नान किसी के भी साथ कर सकते हैं, ये बहुत ही पसंद आती है। मैं इसको फिर से चेक करूँगी और हमारी सब्ज़ी ऑलमोस्ट कुक हो चुकी है। आप देख सकते हैं आलू हमारे अच्छे गल गए हैं। और अब मैं फ्लेम को कर दूँगी ऑफ और मैं इसको सर्व करके दिखाती हूँ। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।